आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं amazon पर प्रोडक्ट रिटर्न कैसे करें। दोस्तों, अगर आपने कोई amazon से प्रोडक्ट को मंगा लिया है और दोस्तों उसे जो है आप रिटर्न करना चाहते हैं और आपको जो है वो प्रोडक्ट पसंद नहीं आया है तो आप उसे कैसे रिटर्न कर सकते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। hello dosto, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। amazon पर प्रोडक्ट रिटर्न करना काफ़ी आसान है। दोस्तों amazon पर प्रोडक्ट को रिटर्न करने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपना amazon एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही amazon को ओपन कर लेते हैं कुछ इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस आ जाता है। अब आपको यहाँ पे करना ये है, आपको जो है नीचे में एक सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा ना, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपके सामने ऊपर के साइड में जो है your order का एक ऑप्शन आ जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पे क्लिक कर देते हैं ना तो दोस्तों आपके सामने जो है काफ़ी सारा प्रोडक्ट आ जाता है। अब दोस्तों आपको कौन सा प्रोडक्ट को आपको रिटर्न करना है ना, उसको सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों हमने जो है अभी एक जूता यहाँ पे ऑर्डर किया था, उसको हमें रिटर्न करना है, तो सिंपली उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करते ही आपका प्रोडक्ट यहाँ पे आ जाता है। जैसे ही यहाँ पे आता है ना तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आता है। अब दोस्तों आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, नीचे में आप देख सकते हैं रिटर्न आइटम, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है रिटर्न आइटम। तो दोस्तों आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा ना तो दोस्तों आपके सामने फिर इस प्रकार का ऑप्शन आ जाता है। थोड़ा देर आपको इंतज़ार करना है और आपके सामने जो है रिटर्न और रिप्लेस आइटम का एक बटन आ जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक कर देते हैं तो दोस्तों आपको जो है रिटर्न करने के लिए जो है आपको कुछ रीज़न सेलेक्ट करना है, साइज छोटा है या फिर कुछ भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको जो है आइटम के बारे में कुछ भी लिखना है यहाँ पे कि आपका आइटम में कुछ गड़बड़ी है, डैमेज है, या फिर दोस्तों आपका कोई प्रोडक्ट डैमेज है तो वो लिख दीजिए। हमने यहाँ पे डैमेज लिख दिया है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे नीचे में कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देते हैं ना तो दोस्तों आपको जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आता है। अब जो है आपको सिंपली कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे में कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही आप यहाँ पे कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करते हैं ना तो दोस्तों आपका जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पे कैंसिल होने के लिए, रिटर्न होने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। नीचे में कंफर्म your return का बटन एक दिख जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको जो है कंफर्म your return के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक कर दीजिएगा तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का फिर से इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पे आपका प्रोडक्ट जो है वो रिटर्न हो जाएगा। तो कुछ इसी प्रकार से जो है आप amazon पर प्रोडक्ट रिटर्न कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।